इस वीडियो में हम लोग डी फार्म फॉर्स्ट एर के सब्जेक्ट फार्माकोगनोसी में टॉपिक एंटी लेप्रोटिक्स के मन्टिपल च्वाइस को जानेंगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है अगर आपको वीडियो प्रशंद आती है तो वीड लेप्रोशी इस नोन एज एंटी लेप्रोटिक ड्रग वैसा ड्रग जो लेप्रोशी के ट्रेट्मेंट में यूज होता हो उसको हम एंटी लेप्रोटिक ड्रग करते हैं सेकेंड कोस्टन के तरह आप अब हम बढ़ते हैं लेप्रोशी इज अलसो नोन एज लेप्रोशी को हम Hansen disease के नाम से भी जानते हैं अब हम third question के तरह बढ़ते हैं the bacteria mycobacterium leprae that causes leprosy was identified by Dr. G.H. Hansen इस लिए ही इस disease का नेम भी Hansen disease परा इस year में Dr. G.H. Hansen ने leprosy causing bacteria जो mycobacterium leprae है उसको identify किया था 1873 में अब हम fourth question जानते हैं one of the important drug used in the leprosy treatment is तो सबसे important drug है leprosy treatment वह है चल्मोगरा oil अब WHO के recommendation ये बाद multi drug therapy का use होता है leprosy treatment में अब हम fourth question के तरह बढ़ते हैं चल्मोगरा seed is also known as चल्मोगरा seed को हम और दूसरे नाम से जानते हैं वो नाम है जंगली बदाम अब हम six question जानते हैं biological source of चल्मोगरा seed is चल्मोगरा seed का biological source क्या है तो जितने भी इसमें दिया गया है जैसे hydnocarpus curzine, hydnocarpus anthelmentic, hydnocarpus vitiana यह सब biological source है चल्मोगरा seed का all of the above होगा इसका answer अब हम seventh question के तरह बढ़ते हैं hydnocarpus curzine या फिर hydnocarpus vitiana belongs to the family जो hydnocarpus curzine या फिर hydnocarpus vitiana है वो किस family से बिलॉंग करता है तो इसका answer है फ्लेक वर्टी से फ्लेक वर्टी से फ्लेक वर्टी से से hydnocarpus curzine या hydnocarpus anthelmentic या फिर hydnocarpus vitiana बिलॉंग करता है एर्थ question हम जानते हैं major constituent of चल्मोगरा oil is जो चल्मोगरा oil है उसका जो major chemical constituent है वो है hydnocarpic acid इस वीडियो में बस इतना ही होप आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को सेयर करिए